हेलो दोस्तों माइनर यूट्यूब चैनल पर आपको फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, photo edit करना हो या फिर photo पे नाम लिखना हो या फिर photo के साथ कुछ भी करना हो, उसके लिए हम फ़ोटोशॉप या फिर इस टाइप के ऑनलाइन टूल्स वगैरह यूज करते हैं। तो अगर आप मोबाइल फ़ोन से भी यूज करते हैं तो कोई ना कोई एप्लीकेशन यूज करके अपने photo को एडिट वगैरह करता करते हैं या फिर photo में कोई टेक्स्ट, कोई watermark वगैरह ऐड करते हैं। लेकिन आज हम आप लोगों के साथ एक ऐसा टूल शेयर करेंगे, ऐसा website शेयर करेंगे जिसको यूज करके आप एक ही website के अंदर photo के बहुत सारे काम कर सकते हैं। लाइक photo compress करना, photo रोटेट करना, photo crop करना, photo में watermark ऐड करना, टेक्स्ट ऐड करना, ये सारे के सारे चीज़ आप एक ही टूल के माध्यम से कर सकते हैं और वो सारे के सारे चीज़ आप एक क्लिक में कर सकते हैं। तो कौन सा टूल है, कौन सा website है, इसको ये यूज कैसे करना है, चलिए वीडियो में देख लेते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक वीडियो लाइक नहीं किया तो वीडियो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन क्लिक कर दीजिए। तो चलो वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। तो दोस्तों, इस काम के लिए आप कंप्यूटर, मोबाइल, लैपटॉप, डेस्कटॉप कोई भी डिवाइस यूज कर सकते हैं, इवन टैबलेट भी। तो आपको उसमें इंटरनेट होना चाहिए क्योंकि ये कोई सॉफ्टवेयर नहीं है, ये वेब बेस्ड एप्लीकेशन है, मतलब आपको इंटरनेट के माध्यम से ही इसको यूज करना है। लेकिन काफ़ी फास्ट website है, काफ़ी स्मूथ भी है और काफ़ी जो दोस्तों है इंटरेस्टिंग भी है। तो इसके लिए आपको जो गूगल क्रोम ब्राउज़र या फिर कोई भी एक ब्राउज़र ओपन कर लेना है। मैं कंप्यूटर से कर रहा हूँ, आप मोबाइल से कर सकते हैं। उसके बाद आपको सिंपल सा लिखना है iloveimg. तो मैं इससे पहले एक वीडियो बनाया था पीडीएफ के ऊपर, जिस website का नाम था आई लव पीडीएफ। तो उसी टाइप का ये एक website है iloveimg, ठीक है। तो ये फास्ट रिजल्ट के ऊपर आपका website शो करेगा आई लव इमेज। तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो आप देख सकते हैं इधर लिखा हुआ है every tool you could want to edit image in bulk, ठीक है। तो आप इस website के माध्यम से इन सारे चीज़ों का काम कर सकते हैं। Photo compress, resize, crop, convert to JPG, convert to JP, convert from JPG, PDF editor, sorry photo editor, watermark image, meme generator, rotate image, HTML to image. तो और भी कुछ ऐड होगा मुझे लगता है, क्योंकि ये न्यू है और अलग-अलग चीज़ इसमें ऐड होता जाएगा। काफ़ी चीज़ अभी भी इम्प्रूव होना बाकी है, लेकिन अभी भी जितना कुछ है वो काफ़ी ज़्यादा है, काफ़ी यूज़फुल है। जैसे कि अगर आपके पास कोई बड़े साइज photo है जिसका के बी या फिर एम बी ज़्यादा है, आप उसको छोटा करना चाहते हैं, compress करना चाहते हैं, तो आप बिल्कुल कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको compress इमेज का यूज करना है। तो इधर से आपको सिंपल सा सिलेक्ट इमेज पर क्लिक कर देना है, photo को चूज कर लेना है। ये photo मेरा लगभग एम बी से ऊपर है। उसके बाद आपको compress इमेजेस पर, पर क्लिक कर देना है तो आपका फ़ोटो जो है compress हो जाएगा। आप देख सकते हैं मेरा चार साढ़े चार एम बी का फ़ोटो है और पाँच सौ के बी में ये कन्वर्ट कर दिया है। लगभग नाइन्टी परसेंट जो है मतलब compress कर दिया है और ऑटोमेटिकली फ़ोटो आपके कंप्यूटर में या फिर मोबाइल फ़ोन से भी अगर कर रहे हैं तो वो डाउनलोड हो जाएगा इस टाइप से। तो फ़ोटो का जो क्वालिटी होगा वो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, जैसा क्वालिटी था वही क्वालिटी रहेगा। सिंपल सा उसका जो है साइज compress हो जाएगा। तो ये भी एक कमाल के चीज़ इस website के अंदर आपको देखने को मिल रहेगा। उसके बाद रिसाइज, अगर आपका फ़ोटो को रिसाइज करना है, कोई PNG JPG photo है, जीप फ़ोटो भी है तो भी आप रिसाइज कर सकते हैं। photo resize का मतलब ये हो गया है कि फ़ोटो का जो साइज़ होता है ना वो आप रिसाइज कर सकते हैं, जैसे कि पिक्सल वगैरह, ये सारे सारे वेट हाइट वगैरह। तो इधर से आप अपने हिसाब से जो फ़ोटो का हाइट कैसा है आप आप देख सकते हैं और आप अपने हिसाब से हाइट को सेट कर सकते हैं। उसके बाद रिसाइज इमेज पर क्लिक करेंगे तो photo resize हो जाएगा और photo resize होने के बाद इसको आप डाउनलोड रिसाइज पर क्लिक करके photo को डाउनलोड भी आप कर सकते हैं। तो इस टाइप से crop इमेज तो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। अगर आपको कोई photo crop करना है तो crop कर सकते हैं। कन्वर्ट JPG मतलब आपके पास कोई PNG जे फाइल का photo है और आप उसको JPG में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल कर सकते हैं इस टूल का इस्तेमाल करके। उसके बाद अगर आपको कन्वर्ट फ्रॉम जे PNG, अगर आप PNG से JPG से अगर आपको PNG या फिर जीप में कन्वर्ट होना है तो आप इस टूल का यूज कर सकते हैं, convert from JPG. Photo editor काफ़ी इंटरेस्टिंग एक चीज़ है। photo editor के ऊपर आना है, photo सिलेक्ट कर लेना है। आपको photo को एडिट अगर करना है, जैसे कि photo crop करना, ठीक है। उसके बाद दोस्तों ड्रॉ करना, टेक्स्ट ऐड करना, शेप्स ऐड करना, स्टिकर्स, फ्रेम अगर आपको ऐड करना है तो आप फ्रेम वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। काफ़ी सारे फ्रेम आपको इधर दिया गया है, जिस फ्रेम को भी आपको पसंद है वो फ्रेम आप इधर से लगा सकते हैं इस टाइप से। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग एक टूल है जिसके मदद से आप इतने सारे काम कर रहे हैं। जब photo edit हो जाएगा तब सेव बटन पर क्लिक करके photo को आप अपने कंप्यूटर मोबाइल में सेव कर सकते हैं। उसके बाद watermark, अगर आपको अपने photo पर watermark डालना है, कोई टेक्स्ट या फिर कोई आपका लोगो है, लोगो ऐड करना है तो आप वो भी कर सकते हैं। तो इस टाइप से ये आ जाएगा। आप इसका जो है फॉन्ट स्टाइल, ठीक है, बोल्ड, इटैलिक वगैरह जितने भी कुछ है, कलर वगैरह, ये सारे सारे चीज़ आप जो है ऐड कर सकते हैं इस टाइप से, ठीक है। तो watermark ऐड हो जाएगा। तो उसके बाद watermark अगर आप एक से ज़्यादा photo में लगाना चाहते हैं तो ऐड मोर इमेज पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप एडिट करने के बाद आप सिंपल सा watermark इमेज पर क्लिक करेंगे तो photo आपका डाउनलोड हो जाएगा watermark के साथ। उसके बाद आपका मेमी जनरेटर है, अगर आप मेमी बनाना चाहते हैं तो मेमी बनाने के लिए आपको photo सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको photo के ऊपर आप कोई टेक्स्ट, कोई फनी वर्ड लिखना चाहते हैं तो आप वर्ड भी लिख सकते हैं। इस टाइप से आपको एक जो है आउटसाइड जो इफेक्ट भी देखने को मिलेगा और टेक्स्ट इनसाइड इफेक्ट भी देखने को मिलेगा। अगर आप कोई photo ऐड करना चाहते हैं photo के अंदर इस टाइप से तो photo भी ऐड हो जाएगा और उसको भी दोस्तों आप इस टाइप से सिलेक्ट कर सकते हैं किसी भी जगह।
आपके ज़रूरत के हिसाब से, ठीक है। तो इस टाइप से आप photo में, photo के ज़रिए आप मिमी भी, भी जनरेट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों रोटेट इमेज, अगर आपको photo को घुमाना है 90 डिग्री या फिर अपने अपने हिसाब से अगर आपको photo को आपको रोटेट करना है इस टाइप से तो आप रोटेट कर सकते हैं। आप देख सकते हैं इधर आपको जो है पोर्ट्रेट, लैंडस्केप ये सारे सारे दिया गया है, ठीक है। अगर आपको photo को पोर्ट्रेट मोड में करना है, लैंडस्केप मोड में करना है तो आप वो भी कर सकते हैं। राइट लेफ्ट हो जाएगा, इस टाइप से रोटेट कर सकते हैं। उसके बाद रोटेट इमेज पर क्लिक करेंगे तो ये photo रोटेट होकर सेव हो जाएगा। उसके बाद अगर आपके पास कोई एच टी एम एल फाइल है उसको आप इमेज फाइल में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं इस टूल का यूज करके। तो दोस्तों बेसिकली एक ऑल इन ऑल इमेज जो एडिटिंग टूल होता है वो सारे के सारे फीचर आपको इस टूल के अंदर देखने को मिल रहा है और बिल्कुल फ्री में आपको ये यूज करने के लिए अभी मिल रहा है, तो आप इसको फ्री में यूज कर सकते हैं। तो है ना दोस्तों कमाल के एक टूल website. तो अगर आपको आज का यह website या वीडियो या online tool पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को Like कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। इसी टाइप के आगे और वीडियो पाने के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब के साथ ही मैंने क्लिक कर दीजिए। तो आज के लिए इतना ही, थैंक्स।